वेलकम टू हैथराबास सर अगबार में मेरा फोटो कितना मस्त है ना सर मैंने आपकी फाइल देखिया सर चार प्रमोशन्स और सैतिस अनकाउंटर आपके अंडर में काम करने के लिए तोपी पर लगे तीन शिरोपर गर्व नहीं है मुझे बलकि आपके साथ 24 गंडे गर्व क मज़िया सार अपने शेर का क्रीमिनल है पप्पू है पप्पू कर दो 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 जरे! झेकर दो जरे! बोच्चा! झेकर दो जरे! माफ क्या रो बाई डेली वकस यहां मरने के लिए ही काम करते हैं तुम मुझे कीमत दोगे या मरोगे सनो मुझे जो भी चीज अच्छे लगती है वो मेरी हो जाती है अब ये फैक्टरी मेरी है समझ गए बायो डाटा तो अच्छा है मगर इसका बॉस तो बैक्राउंड में चुपा है ये तो सिर्फ इस शहर में अपना राज चलाता है नैशनल लिवल पे जिसका सपूर्ट है व को है दादा ये है मदन दादा का होलेंड सोल ये है बबबर दादा का राइट है ये दादा का छोटा भाई अगर दादा गंद निकालता है तो ये उसमें बुलेट डालता है और ये है दादा पुरा का पुरा वन मैं शोड युमन ट्राफिकिंग ड्रग्स कसिनोज मनी लैंडरिंग वैपन्स और जितने भी लेगल बिजनेस है ये सब करता है जो भी इसके खिलाब चाता है ये उसे मौत के घाट करता है अब मैं आपके बारे में सब कुस समझ गया सर आप इस पपू से एंकाउंटर शुरू करके उस दादा को फिनिश करोगे एमाई राइट सर कूल कूल इस स्टार को देखकर इतना ज्यादा उचलो मन सिंसिरली जूटी करोगे तो अपनी जान गवानी पड़ेगे और अगर सिंसिर होने का ढोंग करोगे तो प्रमोशन्स मिलेंगे सर हम उन क्रिमिनल्स को मारेंगे या नहीं उनकी मौत तो पक्की है अगर प्राब्लेम है तो सोलिशन भी हो इस पको का खाता बन करने के लिए बुलेट की नहीं मिसाइल के ज़रूरत है और वो मिसाइल कही न कही तो ज़रूर होगा ये फिफ्ट फ्लोर और सिफ्ट फ्लोर की कनेक्टिविटी कैसे लिए बुट मॉर्निंग राव भाई ज्याल चले इस फिल्ड में तुम्हारी फैमिली का बहुत बड़ा नाम है आप कोर है भरत कंस्ट्रक्शन भरत राजपूत पिछले मैंने आप ही की बनाई हुई ब्रिज टूटी थी ना न्यूज में आया दो करोड मुझे फायदा हुआ बाइस करोड का आप यहां क्यों है कोई खास बात नहीं है सिमेंट का दम बहुत बड़ गया है ना तो मैंने सिमेंट के जगा पर मिट्टी मिला दी और मेरी बदनामी के वज़ए से एक भी फ्लैट में भीका मैं समझा नहीं अगर इस पर साइन करोगे तो मेरे कंस्ट्रक्शन के साथ कौतम का बोर्ड लगा दूँगा और फ्लैट आसानी से बिग जाएगा बस इतना ही चाहता हूँ बड़ी आसानी से साइन कर दिये मुझे लग रहा था कि बंदुग दिखा कर साइन करवाना पड़ेगा इसने बड़ी आसानी से साइन कर दिया आप में यही थो खासियत है तुनो, साइन तो असानी से हो गया, लेकिन पेपर बाहर लेकर जाना असान नहीं है अच्छा, तो तुम मुझे यहां से बाहर नहीं जाने दो गए पेपर गेट के बाहर लेकर चले जाओ, तो तुम्हारा हो गया गेट या स्टेट? गेट पार्क कर लोगे तो स्टेड भी पार कर लोगे समझे दुबारा कह रहा हूं गेट गेट कोल रहा हूं गेट कोल रहा हूं रहा हूं गेट कोल अरे पुरादे इसे गया गेट गया गेट टार्क कर लोगे कर रहा हूं कर लोगे रुट गुर वार्क कर लोगे वां कौन है यह लोग जो गौतम से मार खा रहे हैं वो वो बिल्डर भरत राजपूत है कौन है तो? शेर और सुनामी देखने के बाद ये पूछना की हू आर यू हाव आर यू तो बहुती आसान जवाब मिलेगा समझ गए? चलो निकलो चलो निकलो का क्या मतलब है? मैं पेपर के साथ ही बाहर जाऊंगा समझ गए ना? पेपर्स पर साइन करा लिया चलो वो भी ठीक था पर उसे बाहर ले जाने के गलती मत करना वरना तु मुझे धमकी दे रहा है क्या? अभी देख में तेरा क्या करता हूँ? दुम्रपान करना और शराब पीना सेहत के लिए हानिकारक होता है मेरी सिग्रेट, मेरा लाइटर, मेरे फेपड़े, तुझे क्या प्रॉब्लम है इस है? पॉब्लिक प्लेज में सिग्रेट पीना गलत है हाँ या ना गलत है या नहीं यह विग्यापन तो हम पूरे टीवी में देखते हैं तुने पूरे देश की जिमिदारी लिए क्या अपने मर्जी से मारना शुरू कर दिया किसको इनको इसको क्या बॉस आप समझे नहीं क्या यह सिग्रेट के लिए नहीं यह पेपर के लिए मार रहा है यह बहुत खतरनाक है इसके दिमाग में कुछ और है और मुझ से कुछ और बोलता है एक दम सही का मेरा कैरेक्टर ही ऐसा है मेरा दिमाग में कुछ और होता है मगर मैं बोलता कुछ और समझ गया है तो आप क्या करो मैं समझ गया भाई यह क्या यह क्यूं शर्पा रहे है शरम तो हमें आनी चाहिए थो स्क्राइण प्रेक्तिस खातम जाजमान दो गप्रेक्टिस काथम जाजमान दो यह है दुनिया में शादी की प्रैक्टिस करने वाले पहले इंसान आप है पंडेत मा डालूंगा तुम्हारे बॉडी का एक भी पाट नहीं मिलेगा शादी का मतलब है तुल्हन का हाथ धीरे से पकड़ना गल्ले में मंगल शुत्र पहिनाना उसके मांग में सिंदूर भरना इट्स सब्सक्राइब करें तुम्हारे यार वह लड़की दुसरे से प्यार कर दिये जानते भी भाई उससे शादी करना चाहते है आपता है यह शादी हो गिया नहीं तुनिये मुर्थ का समय निकला जा रहा है कन्या को लेकर आईए देखो दुलहन बिलकुल मालक्षी जैसी लग रही है वो मेरे दुलहन बखागा नहीं ले गया इजद क्यों वाट लगा दी पकड़ो उसे यह साइन कर दीजे प्लीज यह साइन के साथ हुई थी यह पूल दूब नीचे वाल दूब नीचे सीता की शादी राम के साथ हुई थी यह पूरी दुनिया जानती है और मैं यहां का रावन हूँ इस आदनी को पहचान लो मुझे इसे मारना है उसके बाद ही मेरे दिल को ठंड़क पहुचेगी और जब तक मैं जिन्दा हूँ यह बद्दा मी मुझे तिन रात तताती रहेगी तुम से बद्दा लेने के लिए मैं तुम्हारी फैमिली को बहुत टॉर्चर करूंगा यह मेरा तुमसे वादा रहा तुमने मेरी बेईज़ती की है और तुम्हें इसकी सजा जरूर भुगतनी पड़ेगी तुम मरते तम तक मुझे याद रखोगे क्या चैलेंज किया तुमने मुझे पपू गलती से भी अगर तुमने मुझे चुआ न तो कोमा में चले जाओगा और अगर तुने मेरी फैमिली को टच किया न तो तुझे अर्थी पर लेटा आओँगा पर अगर तूने मेरे दिल को टच कर दिया ना, तो बात बनेगी, जिंदगी बार याद रखूंगा तुछे को, लेकिन मुझे एक छोटा सा डाउट है, जो लड़की किसी और से प्यार करती है, तुम उससे शादी करना चाहते हो, और जिस लड़की से तू प्यार करता है, उ तू सिर्फ देख सकता है, मुझे रोक नहीं सकता, याद रख ले, अपनी मेमरी में सेव कर ले, मेरी मेरी में जगा नहीं है, तू ही अपनी मेमरी में सेव कर ले ना, उसमें वाइरस कब डाल दूँगा, पता ही नहीं चलेगा, चल निकाल, वा, क्या डायलोग माना है, रि जिस्टर आफिस के सैम नहीं पहली बार वन अफ दी बैस चालेंज है हाँ तूस जिन्दगी में जिस लड़की से प्यार करेगा तेरी उस लड़की से ये शादी करेगा और ये तेरी वो हालत करेगा के जिन्दगी बार याद रखेगा तू ये तो एक फूल दो माली वली बात हो गई वाह मैं तो तेरा बहुत बड़ा फैन हो गया मेरी भी लाइब पूरी तेरे जैसे है ऐसा आत्मी कभी टक्राय नहीं और तेरे जैसा आईडिया है नहीं कमाल के हो भाई तू भगवार पैसले के लिए इंद्धिसार कर्रों है हाँ एक इंच कम हो गया अब जीरो साइज की तरफ बढ़ूंगी पिफ्टी कमेंस और हंडर लाइक येस डैडी सेफी दी जीजाजी सेफी गर और मोर्स मैरी बेटी भी कमाल की है बाहर फोटोगरफी करती है और घर में सेलुफी लेती है अहर तुम्हारा गोङ क्या है शारुख हान फिल्मों में आग्टिंग करता है और I.P.L. टीम भी मेंटेन करता है आमिर खान हीरो भी है और बिस्निसमेन भी और शत्रु गंसना हीरो और पॉलिटिशन भी तो मेरा भी ऐसा ही है सेल्फी मेरी होबी और फोचोग्रफी मेरा पैशन ओके कमान कमान निखिल श्माई इतना तयार होकर तुम कहा जा रही हो तुड़े इस नंदूस्डे मेरे फोटोग्राफ्स के लिए श्प्राइस मिलेंगे रहने दो जब से कैमरा लिया है मैं यहीं सुन रही हूँ लेकिन आज कर दिन खास है आज मुझे प्राइस जरूर मिलेगा नेची फोटो है क्या नेवर विफो नेवर आफ्टर टुम को तुम के यहीं नेज वटोग्राफर्स कलम दिससे बस्त पिर्ट्यरप और तो मिलेंगे व्रिए जिर्स अवर्ट प्रफिर्प्र प्राइस गुस्ट्राफ्राफ्स 2 मिलेंगि वाव! एक्साइटिंग! ये प्राइस तुम्हें किस पोटो के लिए मिला? वो दिखने में कैसा है? मैंनली है कि तुम्हारे पापा जैसा है? अच्छा दीखता है या तेरे जीजा जैसा दीखता है? मैंने तो इसे देखा ही नी, क्या कहा? नहीं देखा उससे, वो तो उधर मिस हो गया, लेकिन लाइफ में मिस नहीं होगा मैंने तoh तेय कर लिया है. जिस हाथ में वो फ्लैक पकड़ा था, उस हाथ को मैं लाइफ लोंग पकड़ू थी. कंट बैलेंस देखकर प्यार करने वाले जमाने में, तुम हाथ देकर प्यार करने लगी? मैंने उससे प्यार, उसका हाथ देकर नहीं किया. उसके दिल में हमारे देश के फ्लैक के प्रती, रिस्पेक्ट और तेश भक्ति के लिए किया है उसके लाइफ में आने से पहले ये प्राइज मल गया आएगा तो क्या होगा? चलू न, जाकर उसे डूढते हैं उसे कहां डूढोगी और कैसे डूढोगी? डूढ भाई, मैंने देखा ये लड़कियां उस गौतम से प्यार करती है आज महल गिफ्ट में दिया, मतलब उसकी लवर ही होगी हाँ भाई, कोई लवर ही अपनी प्रेमिका को गिफ्ट दे सकता है? मेरी होने वाली दुलहन को भगा कर ले गया और वो इतनी लड़कियों से प्यार करता है यह क्या क्या पपु भाई, मेरी बाहर वाली को आपने किड्नाप कर लिया आप मुझे कह देते न, मैं खुद उसे यहां लेकर आजाता किड्नाप पपु भाई ने नहीं, उस मोटू ने किया है तुम तो कुछ करते ही नहीं हो जानू, मुझे लगा शायद यह कुछ करेगा ठीक है, इधर चलो मेरे साथ, इधर का फालदा मत करो, पपु चलता हूं मैं हेलो, मैं C.I.D. ओफिसर शीकान बोल रहा हूं, कौन है तू, कौन है जिसने मेरी गल्फ्रेंट को उठाया को मेरी 對, तू, सर्ला को आपने लड़ी, नहींसे मेरे दिल के टूख्रें मैरी पत्नी को उठा लिया मेरी जिंदगी पर बात करके रख दी है अब मैं किसे नहीं काओंगा एरसा कुछ निवा चैट करकर आपने तो मेरे पंगेिants को यह साथ कुछ किया तो नहीं ना तच में कुछ किया नहीं ना यह ले आपन दोनों मस्ते भीकर घर में एंजाए करते हैं तुम लोग सबसे पहले चेक करो कंफर्म करो उसके बाद भी से लड़की को उठाना है क्या उसके जिन्दगी में कोई लड़की नहीं आएगी एक कुमार मैंने कभी भी तुम्हें लवर की नज़े से नहीं देखा तुम्हें हमेशा अच्छा दोस पांदी थी तुम सारी लड़की आइज जैसी होती हो गिफ्ट देने पर लवर समझती हो आई लव यह बोलने पर फ्रेंट बोलकर निकल जाती हो मेरी बात मालोगी या मैं यहां से कुछ जाओ नद धोलगी एक जैसे होते हैं अगर हां बोल दो तो सेल सेल फोन गिफ्ट में देते हैं और ना बोलो kup सेल फौन के टावर पर चड़कर कुदने की धंकी देते Wells यह खासा नमोनन है सेलफोन टावर पर खड़ा रहे के सेलफोन गिफ्ट मांग रहा है, सुसाइड करने की धंकी दे रहा है, चल देखते है चांदरे मुझे तुम में कोई इंट्रेस नहीं है, कहा ना जल्दी से नीचे आओ हे हे, स्मार्ट बॉय, तुमको चांदनी पसंद है, ये नंदनी पसंद नहीं है, क्या तुम जल्दी से नीचे आजाओ, तुम्हे गले लगाकर I love you बोलूगी ठीक है ना, देर मत करो, जल्दी आओ जालिंग, उधर नहीं, इधर हूँ, आओ, आओ, गले मिलकर I love you बोलो ए, तु तो गले मिलने वाली थी, काल लाल क्यों कर रही है तुम एक लड़की को जबर्दस्ती I love you बोलकर, उसे मजबूर कर रहे हो और चाहते हो कि वो तुमारी धमके से डर जाए और अगर बेचारी ने तेरी बात नहीं मानी तो दुनिया के सामने वो गलत हो जाएगी, है ना उसे बचाने के लिए मैंने ये सब किया तुम्हें पता लाव क्या होता है? मुझे भी नहीं पता लेकिन वो बहुत ब्यूटफुल फीलिंग होती है चीप प्रिक्स मत करो सॉरी सिष्टर कम ओन नंदू ने एक बक्रे को बचाया इंप्रिसिव चार मिनार से लेके शम्शाबाग तक ढूंदा अमीर पेट से लेके अमर पेट तक ढूंदा हिमायत नगर से लेके हायात नगर तक ढूंदा लेकिन मुझे कौतम नहीं मिला, वो मुझे कब मिलेगा शेहर का हर मोहला बस्टों पर भी ढूंडा ओहो, बस में करो, अब ओर्डर तो दो ओके सुन, कापुचिनो पियागा? ओके टू कापुचिनो प्लीज त्री कापुचिनो कोफी इतनी ठंडी क्यों लग रही है? सर, आपने ही तो कोफी को ओडर गया कोफी मेरी नाक में है, लेकिन कोफी कोड नहीं चाहिए तो हट कोफी ओडर करें कोफी गरम चाहिए कर्मी के मौसम जैसे गरम चाहिए ओके सर हे नंदिनी, तुम्हारा गौताम मिल गया जिससे तुमने बिना चहरा देखे प्यार किया उसके हाथ की फोटो है कोफी बहुत गरम है देखा ना, मैंने कहा था ना, स्टेफ बाइ स्टेफ मैं उसके और नज़िक आ रही हूँ डेफिनिटी गौता मुझे मिलेगा ही, I'm sure आपी गौता में उसे बता दीजे ना भाईया मैं जिस लड़की से इंप्रेस्ट हूँ, वो पहले सही मुझसे प्यार करती है बहुत ही सप्राइजिंग है मैं उसे सप्राइज देता हूँ अवर्यर फ्रम गौतम तीदी हाई हाई तीदी आज 11 बजे जेवी आर पार्क पे गौतम आपसे मिलना चाहता है तीदी आज 11 बजे जेवी आर पार्क पे गौतम से मिलने वाली हूँ येस ये गौतम हुगा तो अच्छा अब गौतम येस, इस में गौतम कृष्णा, मेरे दादा का नाम गौतम मेरे भाई का नाम गौतम गंभीर, टोटल गौतम ही गौतम, गौतम फैमिली, उस देन आपने एक फ्लैक पकड़ा था, नहीं वो मैंने, नहीं वो मैंने, मैं एक भारतिय हूँ और भारत का जंडा पकड़ना मेरा धर्म है, ये तो जंडे के साइस का है, ये मेरा नमा पनेगा नंदीनी के इतनी बुरी चोइस, ये इस इस माई गिफ्ट, टेक दिस, फर्स्ट मेजिंग, सेकेंड गिफ्ट, ये मीन फर्स्ट गिफ्ट है, चौंकनी की जरुवत नहीं, टेक दिस, भरपूर जल फिलो, एंज्वाए करो, सिर्फ मैं ही बाप किये जारो, तुम कुछ बो ये कैसा पागल था, ए गौतम, फेस पर इतना कन्फिजन क्यों है, और इतने क्वेस्टेन मार्क्स क्यों है, तुम्हें जवाब चाहिए, हाँ चाचा, कौन चाचा, मैं लवर बॉय हूँ, लवर बॉय हो या ओफिस बॉय, मेरी लव स्टोरी में तुमने एंट्री क्यों ल और जब तक मेरा मन नहीं भर जाता, शॉपिंग करता हूँ, किसी का पर्स पसंद आया, तो पर्स उठा लेता हूँ, नेकलेस पसंद आया, तो नेकलेस उतार लेता हूँ, ये मेरा टैलेंट है, इजी मनी, क्रेजी थींग्स, केर ओफ एड्ड्रेस, मतलब, मतलब तुम चो चोर है, उसने मेरे दिल को चुराया है, ये चोरी उसने कब की, कुछ दिन पहले की बात है, मैं अपने धंदे पर निकला था, कि मैंने देखा, कि उसकी चमकती हुई ना भी मुझे डिस्टरप कर रही है, फिर मैंने डिसाइट कर लिया, कि वो चमकती चीज और नंदनी दो कर सकता है, क्या मैं प्यार नहीं कर सकता है, जरूर कर सकते हो, लेकिन इस उमर में बातरूम में फिजल कर हाथ पर तुड़वा कर हॉस्पिटल नहीं जा सकते, तो प्यार क्या करोगे, ए, मैं तुझे वोन कर रहा हूँ, अगर तुने नंदनी की तरफ आँख उठा कर देखते हैं, अरे, जब से हम लोगों ने उसे देखा, तो सारा गर हॉस्पिटल बन गया, नहीं, हमें ना वो चाहिए, ना उसका कोई गिफ चाहिए, हलो, हाई, नंदनी, वील मीट अट, सेवें हील्स, हार्ड रोग, ओके, बाय जानू, मुझ्य पॉब में बुला रहा है, वाट? हाँ, पाप? वो तो दादा की उमर का लगता है, उसके साथ पाप जाओगी, हाहा, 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 ये, तुम्हारे सुन्दर गले के लए, प्यूर गोल्टा, नो, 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 णानो, तैंक यू, ये, गिफ्ट् देख रहा हूं। उससे नहीं इससे। यह तो बिल्कु बोईया ने आई। मॉप सॉंग के लिए सही है। आप देशभक्ति की डींगे मारते हो। वहाँ वो विदेशी लड़की रो रही है। और आप कुछ नहीं कर रहे हैं। कहां गई आपकी देश्बादी तो अगर इसे चुआ ना तो सभी के पास गंस है अच्छा है गंस गंस क्या हुआ उन सभी लोगों के पास गंस हैं तो क्या हुआ अगर मुझे कुछ हो गया तो तुम्हारा क्या हुआ अगर विदेशी है तेरी तो कुछ लगती नहीं है तो भारता क्यों है अरे अंकल एक इंसान दूसरे इंसान के काम कब आएगा अरे मैं कुछ बोलो और तू कुछ बोल रहा है पहले मेरी बात का जवाब दो तो पता ना तू पुछना क्या चाता है माननो मैं वो इंसान अब इस लड़की को छेटनी की कोशिश करो यह बहुत गुमा फिरा के बात कर रहा है इसको देखले देख देख यह बहाँ! बहाँ बहाँ! मत पारो भॉलाना मुझे पारो तुमारी इतिनी हिमत तुमने मेरा कलर पकला अरे ये क्या इस जैकेट की बोली लाख रुपए से मामूली जैकेट का इतना माग रहे हो अभी तो बस धुलाई का टेलर दिखा है जो इस जैकेट को खरीद का है उसे पहन लेगा उसकी जान में बख्ष दूँगा और बाखी लोगों को दो लाख, दो लाख, दील लाख, चार लाख वोली बाद बढ़ाते जाओ, मैं एक ही दाम बढ़ाते हैं हम सबके बास मिलाकर सिर्फ दस लाख रुपए है ठीक है, बाट लो यहां पर जो तोड़ भूड होई उसके पैसे ठेंक यू सर्थ, ठेंक ये सो मच बाई डाड, बाई भाई भाई या भाई या, मुझे बोड टेंशन हो रही है अरे टेंशन किस बात की, खेल में हार जीत तो होती रहती है लेकिन तुम हिम मत, बिलकुल मत हार ना, दभी तुम जीत होगे ओके भाई या, मैं ज़रू फाइनल में पहुँँगा और फाइनल में आपको आना ही होगा और आप ही मुझे कोच करेंगे कोच की फिक्र तुम मत करो, प्लाइट का टाइम हो गया, आप जाओ अरे मैं बात तो कर लूँ पिता जी चलो आओ, अनॉंस्मेंट हो रहा है ठीक है जाओ, ओल्द बेस ओके भाई देड़ी ओके बाई डार्लिग वाट रालिग, वाट हैपन अरे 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 अरे, अरे, अरे अरे, अरे, वाट हैपन चाचा, अ चाचा अब मैं आपको बिना बताए, कुछ भी नहीं करूंगा प्लीज चाचा मुझे माफ कर दीजे ओके फूल डाउन उस दिन इस से परिचय करवाया था ना, पब में विश्नु, विश्नु देश पाणने फ्रेंड्स को हेल्प करने के लिए इसका हेल्पलाईन है बताओ, प्राब्लम क्या है मेरा नाम अरे क्या नाम नाम लगा रखा है चलो ज़ाओ यहां से, चलो! अब जल्दी बताओ, टेंशन में क्यो हो? क्या बात है? यह मैरी जिनदगी का सवाल है, चाचा जमीन आस्मान एक हो जाएं या चाहे सागर में पानी सुच है? ठीक है, ठीक है, थीक है फिंगर्प्रिंट मैंच होगे सर, मर्डर इसी ने किया है यू आर अंडर अरेस्ट ये क्या करें, मैंने कम मर्डर किया वो चाचा मैंने तुम्हारी कर्दूत है हाथ में इतनी बड़ी तलवार लेकर मंचूरों की बस्ती में एक आजमी को दोड़ा दोड़ा कर दिन दहारे और इपबलिक के सामने उसके दर को उसके बड़त अलग कर दिया था तो तुमने उसके गले को कद्दू समझके काट दिया अरे उसका सिर था सिर वो आप मेरी आद़ जानते है न जाचा प्यार के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ किससे इतना प्यार करते हो जो इतना बड़ा रिस्क लिया मुझे उसके गले की चेन अच्छी लगी तुमें चेन अच्छा लगा अरे तो गले से चेन चीनना चाहिए था चेन के लिए गला काट दोगे क्या चैन मुझे यह आइडिया ही नहीं आया आपकी बात सही लगी चाचा अगली बार मैं भाई करूँगा तेरी तो मेरे लॉयर आपसे बात करेंगे मरने वाले जज्ज थे जिला कोट के जज्ज थे हाई कोट जज्ज के बेटा थे और सुक्प्रीम कोट जज्ज के जमाई बावु लेकिन मैंने मर्डर नहीं किया सर मैं अपने सर की कसम घाता हूं सर मेरा नाम विष्णू है इसका नाम गौतम है मर्डर इसने किया है सर उस दिन में रेस्टरांट में इसी ने मार पीड की थी सर इसे आरस्थ कर लिजिये सर, मुझा टानर एजिए सर बढ़िए पैर जिए सर बढ़िए पाणर येस येस पाबी बढ़िए बढ़िए अमारे बढ़िए अपके देवर है बावी पपु भाई के छोटे भाई लोग यानी कि आपके देवर आप दीप में बैठिये हमारे घर पर चलिए और हमारे घर में दीप चलाईए चलिए ना बावी यह जो सब रास्ते में बता दूँगा आप चलिए ना मैंने इसे फोन करके पुलाया है अरे अपन का इजद का सवाल है यार उस लड़की को हाथ भी मतलगा ना मेरी इम्मत और मेरी ताकद यहीं पर बैठिये सब लोग आपस में लल्लो मैं एमपेर बनूगा जो खड़ा रहेगा उलाथ खाएगा जो गिरेगा वो गोपर खाएग यह कैसा पागल बेवडा है भाईया आपकी नजर में अमारी को इजद है की नहीं अरे जब दो को मारने चले आते हो आज क्या बेचने आयो बताइए सौक्स रोमाल गंजी चड़ी जो चाहिए बोलिए हम तुरंत खरीद कर यहां से चले जाएंगे तुम ड्यूटी पर हो तो इस लड़की को ले जाए है? लेकिन एक कंडिशन है कैसी कंडिशन भाईया अरे जब देख़ो तब कंडिशन सामने लिख देखे हूँ देख मोटे उस लड़की को ले जाएगा तो नहीं मारूंगा लेकिन गल्ती से भी कोई और गल्ती की तो क्या बात कर रहे हो भाई yaha hm.. नोग हो देखने से आपको को लगता है कि हम और कोई गलती कर सकते हैं आ आ बहिए आपनो ही था कि बाभी को यहाँ से लेके जाओं तो क्या निया काम किया फिर भी आमने क्योताहरा मुझे देख मोटे जब तुने चिला के कहा न ये, भावी को गाड़ी में बिठाओ पता है उसके बाद क्या हुआ था? कि मो रो रही हो, सो जाओ पता है तेरी वज़े से उसकी मा बेचारी उस लड़की को लोरी गा कर सुलाने की कोशिश कर रही है पर वो सो ही नहीं रही है तो उसे ले जाने से पहले इस लड़की को सुला मैंने कहीं भी इस तरह का सेटलमेंट अपनी पूरी लाइफ में ने देखा अभी सुला दूंगा इसे, हम सब लोग मिलकर इसस सुलाएंगे आजा बेटी क्या हुआ बच्ची को लोरी सुना कर सुला रहा था यह लोरी सुनके बच्ची तो नहीं सुई पर उसकी मा सो गई यह कैसे हो गया बच्ची को सुलाना चाहता था तुम्हें बच्चों के लिए लोरी गाना नहीं आता है क्या तुझे आता है क्या हाँ आता है न नखिर ले सुना अलाओ आजारे आजारे निंदिया आजारे आके मेरी मुनिया को नींद मेले जारे आजारे आजारे चंदपेij ग्लाओ बड़ कद यह क्या गा रहा है लोरी ऐसे गाया जाता है करो दो 007 गले अब देश को थ cuidado ओ मेरे देश की दरती सोना उगले, उगले हीरे मोती, मेरे देश की दरती अबे, बच्ची को लोरी गाकर सुलाने का था, तु जोर जोर से देश बक्ती का गाना गा रहें, वहाँ देख इस गारे को सुनकर एक बर आत्मी सो गया ना तो दुबारा वापस नहीं उठेगा इनके माक्या पी कर सोना ही अच्छा है अवे सिब्याई पिछले साल तुम्हारे दो साथी मारेगा और अभी तक मारने वाले अरिष्ट नहीं हुए और होश्यारी करने वाले सुनामी में बहे गए सागर के खिलाब कोई केस नहीं बनता है उनकी मौत का जिम्यदार मैं ये बाते बहुत ही कम लोग जानते हैं मुझे मार कर तुम लोग भी नहीं बच सकते उपर भगवान देख रहा है अरे ब्योकू भगवान हमेशा बलवान का पक्ष लेता है शेर जब शिकार करता है तो वो हमेशा शेर का साथ देते और सुन शिकार शेर को मानना चाहता है तब भी भगवान शेर का ही पक्ष लेत और मैं हमेशा शिकारी ही रहूँ है पी जर्णी टू माइफ्रेंड है पीजर्णी नमस्ते सिपी साथ मेरा नाम पपु है और मैं आपकी बेटी से शादी करना चाहता हूं अपकी बेटी जिससे प्यार करती है उसके साथ मेरे ठसन है उसके लाइफ में आपकी बेटी गई इसके लिए यहां आया हूं उसकी चैलेंज का जवाब देने मैं यहां आया हूं और यह भी जान लीजिए कि आपकी बेटी कैसे दिखती है मैंने उसे देखा नहीं हाभी आ गई है भाई आई उसके आइटम यह है क्या देखो एसी पी तुम राजी हो गए तो शादी और फिर हनीमून और राजी नहीं हुए तो हनीमून और फिर शादी तुम्हारी बातों से दो बाते मेरी समझ में आगे पहली मेरी बेटी किसी लड़के से प्यार कर दिये दूसरी तू मेरी बेटी से शादी करना चाहता है अगर मेरी बेटी तुन से शादी करने के लिए राजी होती है तो मुझे खुशी होगी, लेकिन तुमारी मदद करने से मेरा क्या है? आपको क्या चाहिए? DGP DGP पहले शादी की डेट फिक्स करिए दादा, ACP के बेटी के साथ मेरी सगाई फिक्स हो गई है, आपको आना पड़ेगा अरे पपू, इंगेजमेंट और संगीत का मनमुहाँ खेल मैंने, बहुत खेला है पपू अगर लड़की की मर्जी की बेना तुम्हें शादी की, तो तुम्हें जख्मी शेर का शिकार बन जाओगे मंडब में जाने वाला पपू, उसका इतिहास मैं अची तरह से जानता हूँ अब भी आऊँ, ज़रूरत नहीं ददा, मैं खुद संभाल लूँगा जानते हो, तुम्हारी वज़ा से कॉंट्रेक्ट हाथ से निकल जाएगा पिताजी आपको पता है क्या हूँ नहीं, मुझे कोई एक्स्प्राइनेशन मत दो, रभ्यक्तुम नहीं हो तुम मेरा फोन क्यों नहीं आंसर कर रहे हो, गौतम? अब मेरी लाइफ का प्रॉब्लम सिर्फ तुम ही सॉल्व कर सकते हो क्या हूँ अनदिनी? मेरे डाडी ने पपू से कॉंट्राइक बेसिस पे मेरी इंगीजमेंट फिक्स कर दी है तुम्हारे डाड है का? ओ, तुम मुझे DGP बनाने वाले हो मुझे DGP बनाना प्यार करने जितना आसान नहीं है सर, लाइफ में हर मैटर के लिए सिंपल और इसी सेलुशन होते हैं वो तो हम है जो उसे कॉंप्लिकेटेड बनाते है मुझे आपको डीजीपी बनाना एकदम छोटा और मामूली सा काम लगता है और कॉन्फिडेंस लेकिन मुझे पपू पर कॉन्फिडेंस है पता है क्यों? क्योंकि उसका बहुत स्ट्रॉंग बैक्ग्राउंड है और उसे माफिया का बॉस दादा का सपोर्ट है मले ही वो गलत रास्ता अपना है लेकिन वो मुझे डीजीपी ज़रूर बना दे अगर आप सिंसियरली ड्यूटी करेंगे तो डीजीपी बन जाए अब ये प्रैक्टिस शुरू नहीं और ओलिम्पिक्स में गोल्ड मेडल जितने का सपना देख रहे हो दुम चाहते क्या हो मैं इस उम्र में दवड़ा दवड़ा कर इंकाउंटर करूँ और अगर उन्होंने मेरा इंकाउंटर कर दिया तो मैक चाहे कोई भी जीते कब सिर्फ क्याप्टिन को ही देते समझा नहीं बहुत सिंबल है सर आप अपनी गन मुझे दे दीजे दादा और उसके गयांग की लिस्ट दे दीजे एक एक करके उनका इंकाउंटर करूँगा और आप प्रेस कॉंफरेंस बुला कर कह दीजे कि यह आपने किया है और बन जाओंगा डीजीपी जरूर बन जाओंगा डीजीपी गो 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 आप देखा सर यह आत्मी नहीं मिसाइल है देखना यह कैसा दमा क्या करेगा क्यों रही आज बहुत खुश लग रही हो इंगीश में ठोने वाली है ना और देखना गौतम ऐसा होने नहीं देगा गौतम? या हुआ जचा नंदनी के डिजाइन के हुए फोटो फ्रेम में फोटो या तो इस गौतम की होनी चाहिए या फिर इस गौतम की ये बीच में लंगूर कौन है जो भी हो इस एंगेजमेंट को रोपना होगा चलो हुआ जो जो हाईाई हाई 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 हए हाई बहुद है, इस गार! टेड़ी, टेड़ी, पाओ! हलो, कौन है वो... जिस्ते बपर को मारा? तो येस, मुझे पता था, गौतब, मेरे लिए और मेरे प्यार के लिए तुब कोई भी रिस्क ले सकते हो, I love you, I love you so much, I love you too. अरे, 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 ये बताओ, आखिर हो क्या रहा है? प्रेकी बाओता है, अरे, आखिर हो, I love you too. इस सब के लिए मैंने नंदिनी के डायर को कंसर्ट किया से मतलब प्यार के लिए तुम मर्डर करोगे? मतलब उसे DGP बनाने के लिए क्रिमिनल्स को मार दोगे? ससुर जीनल ने लिस्ट दी है चाचा अब उस लिस्ट में जिसका भी नाम है उसे मैं जिन्दा नहीं छोड़ूंगा मैं समझ गया ये एक-एक कुट नपकाएगा सब को लगयागा ACP ने मारा है और इस तरह ACP को प्रोमोशन मिल जाएगा फिर ये नंदनी से शादी कर लेगा आप का होने वाला दामाज शेर है सर फिर कुट शेर की तरह उसने शिकार किया है जो भी हो ये आपके ACP में डाल दो सब मैं दादा के आदमियों को मारने का क्रेडिट मेरे ACP में डालूंगा तो एक दिन दादा मुझे ही टपकाएगा गवतम के हाथो जब दादा आखिर में मारा जाएगा तब हम बताएंगे ये इंकाउंटर मैंने किया था इसे नीचे करो भगवान दूबे मेरी बीवी ने अल्रेडी सटा दिया था इधर तु मुझे टपका दोगे उधर उसका सिंदूर धूल जाएगा मुझे सही में नहीं पता एक मारने वाला बता सकता है दूसरा जिसने देखा वो बता सकता है और तीसरा मरने वाला बता सकता है मरने वाला बताएगा और फिर मरने वाले को हम मारेगा दाड़ा का बेटा है मैं ये बच्चों के लिए तो भाई है लेकिन भाईयों के सामने बच्चा है फिर कब मिलोगे जालें जाओ जाके तुम अपनी पसंद की साड़ी करना है कहा यहीं? कहा है? मेरा प्यारा भतीजा जिसकी शादी होने वाली है आप पहली वाली शादी में नहीं आए और अभी शादी के लिए है यह दो दो शादी हों क्या बात कर रहे हैं? तोलों का अब सिर्फ फ्लेश्बैक ही रहा है तब सब बताओ क्य हुआ है? वो देखिए आखिर तेरी शादी का प्रॉब्लम क्या है? चाचा, शादी करना मेरा सपना है तुम तो हमारे खांदान के चिरागो क्योंकि सिर्फ तुम्हारे पिता जी की शादी हुई थी तेरे पिता जी और मा की शादी ठीक ठाक हुई थी और तेरे दादा जी नाना जी ने मिलकर बातचित की और तुम्हारे पिता जी की शादी तुम्हारे मास हो गए बहुत मनत करने के बाद में तुम पैदा हुए थे और मेरे शादी की बात करने के से पहले ही मेरे पिता की मौत हो गए थी हमारे खांदान में शादी नहीं हो सकती है लड़की पसंद है उसके इस्तमाल करो भूल जाओ बाहर आटो में एक मस्त आइटम है भेज दूँ क्या चो अच्छा आप भी ना समझ क्या समझ क्या मेरा ही भती जाए तुम लग इदर क्यों आया है दुश्मनों के साथ दोस्ती करना मेरा परम सिध्धान्त है मेरा भी यहीं सिध्धान्त है सेम टू सेट तो हम चले आचलो ओके इंगेजमेंट रुख गई ना बेटा वो बबर शेर मारा गया ना मुझे लगता है बबर की मौद के पीछे इन दोनों का ही हाथ है तुम्हार यह ड्रामा बात से बंद करो बबर को तुम नहीं मारा है मुझे पता है सही का मैं नहीं मारा है जो मुँ में आये बकते हो मेरी उतनी हिम्मत कहा कि मैं बबर को मारू उससे तो अच्छा मैं नंदिनी को ही मार देता है कुछ भी बोलते हो पहले पता लगा उसे किस ने मारा है भाया आपके नाम से डिवडी आई है जिहार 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 अस्सलाम आलेकम पपु भाई वालेकुम अस्सलाम आरे इंगेजमेंट हम नहीं रुखवाई है मेरी शादी और अलकाइदा का क्या सम्बंद है इधर पुछो भारत के टॉप 10 टेर्रीस्ट के लिस्ट में सबसे पहले तुमारा नाम आया सुन रहे हो गौतम टेर्रीस्ट भी इसके पीछे लगे हुए है आजका लिंगी बहुत चल रही है चाचा तुम्हारा थोब्रा देखने के बाद बिल लादेन की याद आती है है ऐसे कर दिख रहा है बाई क्या बता हूँ आपको आपकी आइटम से तो वो बिल लादेन की आइटम कई कुल अर्ची है अलकाइदा होया और कोई आज से तीस दिन के बाद मेरी शादी होगी स्ट्रॉंग महुर्द निकालो है उस दिन आजाना बापरे तीस दिन हैं मुझे यहादा लगता है चाचा कि तब तक यह होने वाली दुलहन को बहुत टॉर्चर करेंगे न जाने क्या होगा चलो हमारी जान तो बज़ गए उन्हें परव अपना पर इस और ऊन्डिनी को आने दो jet नंदिनी के नाम पेमें कर मार खिलाएंगे तुमको को नहीं मार सकता तुमको मारने से पहले इन लोगों को चंद्रमा पर आर बनाना पड़ेगा मैं अब्र लैपस सौल, FRCS, रिटांन लंटन है इस रेट इस स्पेशलिस्ट। किसा धादा रे? दादा को नहीं जानता तू? नहीं अ-ख़ान का दादा मैं और पाद में एक अब्राद में उस पाट के इतना दैर जिंदा रहता है ये बात तुम मेरे को बातों बॉड़ी तो मर जाती है लेकिन हार्ट थोड़ी दर काम करता है स्केन साथ दिन तक जिन्दा रहती है ब्रेन दिन घंटे तक काम करता है और आखे छे घंटे काम करती है और वाकी के पार्ट्स के बारे में आई दोन नो तो इसको जिसने भी मारा होगा तो इसका आख में उसका इमेज होगा नेचरली तो उसका इमेज हमको चाहिए अब चार देन वेट कीजिए सब्सक्राम के नथे अए बढ länger right का व्लेट निकालना इजी है सार लेकिन बेटीनष में निकालने के लिए कम से कम चार दिन लगेंगे आप वेयट कीजिए ले किजिए र indem को सणتू पपु तो strong महुरत निकालने के लिए कह कर गहीं अब हम क्या करें महुरत को आगे बढ़ा देते हैं वो कैसे नंदिनी की एंट्री भापी आ रही है कि मेरे घर आई हो लेंस के अंदर से देखा तो मुझे वो दिखाई दिया क्यामरा क्लिक करने की बाद पता चला वो आदमी ये है लेकिन फोटो का फ्रिंट तो तुम्हारे साथ ही होगा ना मेरे दिल का फोटो तो इसने खीच लिया लेकिन आल्बम तुम बनाओगे इसलिए शादी थोड़ी पोस्पोन कर दो ना अरे क्या बात कर रही हो नंदिनी ये कोई पॉलिटिकल पार्टी है जब चाहे बदली ये शादी है वो भी स्ट्रॉंग मुहरत में आपने शादी की प्लैनिंग तो कर ली होगी ना प्लैनिंग इसकी है तुम्हारी यह मेरे होने वाली पत्मी है मुझे पता है क्या करना है बावी को नंदे ले जाओ नमस्ते आइए भाभी आगई है अब आगे बहुत बढ़ा कांड होगा कांट्रोल से भाहर हो गया है यह सब घरत है यह क्या है लंदिनी रात को तुम मेरे सपने में आये थे पपू कितना क्यूट सपना था पता है बहुत हैंसम लग रहे थे नाने के बाद मैं अच्छी तरह से लिप्स्टिक लगा कर तुम्हें किस करने आई थी और कॉरिडोर में ये था आगे क्या हुआ वो मुझे नहीं पता कहानी बना रही है अफसोस मत करो रात को सपने में मैं है था नहाते वक्त भी मैं ही तुम्हारे मन में था लिप्स्टिक बोख लगा दे वागते वक्त तुमने मुझे किस किया कि आत तुमने ही किया लेकिन आगे का जो में घर हुआ उसमें तुम थे का है सौरी पप्पू, यह मेरा फर्स टाइम है, मेरी पहली गल्ती को माफ कर दो ना ऐसी गल्तियां करती रहेगी और हर गल्ती के बाद बुलीगे फर्स टाइम है च्वाचा, ओके, वो तो नादान है, तुम तो समझदार हो अरे, उसने मुझे अचानक से पकड़ लिया, उसे लगा मैं पपू, तो उसमें मेरा के फॉल्ट है देखो पपू, उसने प्यार के पागलपन में मुझे पकड़ा, यह देखकर तुम पागल हो गए यह सब मुझे नहीं चाहिए, तुम जल्दी से शादी की तारीक फिक्स कर दो, फिर मैं आराम से बैंकॉक जा सकता हूँ तू चलेगा मेरे साथ, यह बाई, मैं भी चलेगा यह दाट्स वांडरफुल थॉट, शादी का देट पोस्पून कर दो पपू यह खबर सुनकर सब चौक जाएंगे भगवान, हैदराबाद से पपू का फोन है बोलो, दादा, मैं शादी कर रहा हूँ अब यह वो शादी का पागल, इधर मन रहो गया और तुझे शादी की पड़ी है चादी रोक, देखर दिमाग, अगर किसी को दिमाग है तो मैरे छोटू को है, पता उसने तुमारी शादी में क्या किया छोटू, इसी शहर में है? लेकिन कहां? शेहर के बाहर पणाडी इलाक्य में है सुनो, मेरी शादी, मेरी शादी उससे होकर रहेगी और शादी के बाद दादा के बेटी को भी देख रूँगा यहां चुप कर बेढ़े हो आखिर हमने तुम्हें ढूंट कर निकाली लिया देखो तुम्हारा शिकार करने शेर आया है आखिर हमें तेरा प्राप कौन है आप लारे हमें नहीं पहचाना हम शेर है अगल्ये गवरी देवदा यहिनमहां धियायामी जानम्जमर्पयामी खावायामी आजनार्थेख्षदाम्जमर्पयामी तुमना नवरत कजित जिम्भाजनम्जमर्पयामी वो जोटू कर लो शादी कर लो बबर मौर्ग है ना मुझे पहले शादी कर लेने दो प्लीज मुझे भी मार दो फिर शादी कर लो शादी मेरा ठीन को जोटू करें वाकव मेरा टाकेट है माई माइलाइस हं क्या हुआ है वह तो फिर दोज अन्द दो लोग को मारो उस शेर और उसका साथी को माहनने बाद तुम्हारा होगा सलमान खना और उसकी शादी होते होते रुख जाती है अरे भतीजे मैंने गाता ना हमारे खांदाल में शादी होई नहीं सकती है पसंद आई ना यूज करो भूल जाओ बहुत सारी आइटम लाइन में खड़ी है भेज दूँ क्या है हुए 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 था हुए शेर अकेले ही आता है यह दोनों सुपरस्टार तो नहीं हो सकते याद करो उनकी बारे में कुछ याद आया तुम्हें बताओ हाँ हाँ टैटू था उसका हाथ में टैटू टैटू था टैटू में क्या लिखा था चुप रहा तू हम कॉलकाता से आया है वो जीज भासा में लिखा था मेरे को समर में नहीं नहीं बच गए सर मेरे अंधाश सही था वो टैटू वाला यहीँ होगा है कि अधर तीका हुपना थेखो देखो देखी देखिया सर टैटू क्या देखे घर है एक और भी हात था में हं तुम्हें तो हॉस्पिटल में उनों चे थे तुम्हें का अपना हाथ दिखा अपना हाथ दिखा पुलाना दिखाने रहा है सर मुझे क्यों बारा अरे इसको देखो चीटी कर जैसा दिखता है ये मेरे कुमारे का कि अधा का बेटा है हां कि तुम्हारी इस दमकी से डर जाओंगा इंमत है तो शूट करो देखो टीक से टैटू है क्या देखो द्यान से इदर यांसे चलो यहांसे सॉरी सर चाचा थोड़े फ्रस्टेट हो गया फ्रस्टेशन नहीं मेरे बाई फायर एंजिन से फायर निकलन होता है आपको ज्यादा टेंशन हो गई है चलिए थोड़ा हराम कर लीजिए है डाक्ट्र लेपास कॉल कीधर है इमेज कीधर है आमेने इमेज निकाल ली सब्सक्राइब किसकी इमेज गई है मेरी या तुम्हारी यह तो स्टार है जही कहा तूम ने हम बोला थाना हम बोला थाना माम को मारने वाला कुछ चोटा-बुटा शेर नहीं था बबर सेर था वह था वह तुमको इसी आदमी ने मारा और रेटिना में भी इसकी हिमेज है यह तो बड़ा कनफीजिंग और यह तफाक कैसे हो सकता है आजकल बड़े लोग मरने के बाद वापस आते हैं माइकल जैक्सन वापस आ गया था तो शायद ये भी आ गया होंगे बाद तो पते की कर रहा है तेरा डाउट तो क्लियर हो गया है यह कैसे हुआ इमेज कैसे बदल दी तुमने उस इमेज को इस इमेज से रिप्लेस कीजिए वो आतमे गन दिखा कर कहता है कि इमेज बनाओ और तुम कहता हो कि इमेज बदल दो उसने गन चला दी तो मेरी इमेज दिखल जाएगी मैं डॉक्टर लेपस कॉल हूँ ऐसा नहीं करूँगा तुम ऐसा ही करोगे नहीं बदलू अप बदलोगे नहीं बदलूगा अब बदलोगे पागलपन देखकर मेरा बीपी हाई हो गया हमैं कैसे भी करके उनके पागलपन से बचाई है टॉक्टर उनसे कहो कि वो दोनों सुपरस्तार की फिल्मों को ना देखें और उनसे कहों वो गन का इस्तमाल भी ना कर रहे हैं लेकिन उन्होंने घर आत्म लिया तो जिले ना और फितरे बाप को बुला है चाचा को बुला अपनी बगवास मंद का हां कहां से आ जाते हैं नमस्ते सर क्या प्रोब्लम है तुम्हारे हार्ट में हो लिया कितनी में हो लिया ऐसा कुछ ने सर्ट टैटू की वज़े से मेरी जान जा सकती है सर्ट शेया लाइक लगेंगे लेकिन उसका तो पांज रूप हमें कर दिया था अरे बेवकुफ्त वो यंग ब्लैड था उसका खुन गरन था इसलिए दिल्ली हो गया तो फिर मैं क्या करूं सर्ट गॉड को प्रे करो अगर ने चाहतो डॉक्टर साब मुझे मंजूर है मैं छे लाग आपको देता हूं तैंक यू सर्ट बबर को तुमने तुरंट मार दिया लेकिन उस छोटू को वेटिंग लिस्ट में क्यूं रखा है बेटे को मानते ही दादा अलर्ट होकर भाग जाएगा अगर उसे यहीं टॉर्चर करेंगे तो दादा अपने आप बिल से बाहर निकलाएगा मेरा कॉल नहीं उठा रहा है पपू तुम्हारे कॉल का जवाब नहीं दे रहा है छोटू का फोन कंटिनूस्टी स्विच ओफ है पपू के एंगेजमेंट के समय से ही ये प्राब्लम शुरू हुई है जरूर दोनों में कोई लिंक है हमारा नेटवक कोई है कर रहा है ऐसा कौन कर सकता है कौन कर सकता है हमारा कोई दुश्मन जरूर है हो सकता है वही दुश्मन ये सब कुछ कर रहा हो पहले बबबर को मारा, फिर छोटो को मारने की कोशिश की मतलब अभी उसके हिस्से का काम बाकी है उस पपू को फोन करो, मैं उससे मिलना चाता हूँ वेलकुल नहीं, मैं उससे निप्टूँगा मैं शेर का शिकार करके उसकी डेड बॉडी से आपका वेलकुल करूगा तेरा बाप आया है, तेरा बाप देखो, लास्ट वोडिंग है तुमारे लिए अगता कहा है अरे लेट चाल तेरे बाप को बुला यहां पे समझा, तेरे बाप को बुला ले, बुला ले, जन्री बुला ले मैंने से क्या पाप किया है मेरी शादी नहीं होगी क्या, वो गौतम, वो दुनों ही क्या बोलते हैं सुपरस्टार्स जिहादी लोग लगता है इस जन में मेरी शादे नहीं होने वाली दिमाग का दहीं मत करो पापा को बलाओ चाशा को बलाओ पूरी दुनिया को बुलाओ मैंने डिसाइट कर लिया मेरी शादी नहीं हो सकती मुझे शादी नहीं करनी है मुझे शादी नहीं चाहिए नहीं चाहिए मुझे शादी जाववा यार इस तरह मुझे उंगली डाल के सोच रहा है अरे तेरा कॉंपटिटर मैदान छोड़ कर भाग गया है सुन अब उसे शादी नहीं करनी अब तेरी लेन क्लियर है वो बात नहीं है मैं उस दील के बारे में सोच रहा था अभी तक वो डील नहीं हुई है तो फिर से शादी करने के लिए मन में चाहत के बीज बोने होंगे इस ट्विस्ट में, इस लिंक में, इस प्रोग्लम में सब तो तुमने क्लियर कर दिया यार येस अरे बताना यार, हस्ती उरा है, मेरे भाई, बता दे अब तेरा अगला कदम क्या होगा अपना काम हो गया चाचा कैसे? वहाँ देगो अरे बीबी ने दोया ना आपको कैसे मालूम बाबा? अरे, इस लुंगी बाबा को तेरी एक-एक बात का पता है तेरा चोटा भाई पागल है ना तेरा चाचा एक नंबर का कमीना है बाबा, आईये बाबा मार क्यो रहे बाबा लुंगी बाबा से मिलने आया लुंगी पेंखर क्यों नहीं आया ड्रेस चेज बाबा, ये लुंगी क्या नातक है लुंगी पेंखने वाले को सुभे सूरस निकलने से लेकर रात को चांड निकलने तक पूरे शरीर को ऑक्सीजन मिलता है पहले उस प्रॉब्लम वाले लूंगी को लेकर आगे आओ ये क्या हो रहा है? बाबा मौकाल ये बिना कुंडली नहीं देखते इस लूंगी में वो योग नहीं है कैसा योग नहीं है? शादी का योग नहीं है मुझे में शादी की सारी कौलिफिकेशन्स है बैटरी में चार्जिंग नहीं है तो आईफोन लो या चाइना फोन लो क्या फर्क पड़ता है? इस लूंगी से जिस लूंगी को प्रॉब्लम है उस लूंगी को लेकर आओ इस लूंगी में पावर जादा है तेवर जादा है और लाइट जादा है इस लुंगी के साथ तुम्हें बहुत बड़ी प्रॉब्लम होने वाली है दुनिया में औरतों के लिए बहुत लड़ाई जगड़े हुए हैं अब उस औरत लुंगी को लेकर आओ लुंगी के बारे में तुम्हें बड़ी अच्छी जानकारी है मैंने जो लुंगी पहनी है न उसे देखोगे तो कन्फ्यूज हो जाओगे ये लुंगी तो आउटडेटेट हो गया है रहे ये तो सूख गया है रस्ती पर लटकाने के सिवा इसका कोई काम नहीं है इस लुंगी का राम नाम जपना ही अच्छा रहे अगर ये साथ मरे हुए लुंगी का नाम ले लेगा तो इसकी लुंगी का काम हो जाएगा नमबर वन फाइफ अदर नमबर टू भाई के पिताजी नमबर थ्री मेरे पिताजी नमबर फोर बाटी के बचे हुए तीन लुंगी ऊपर जाएंगे तभी इसकी शादी हो सकती है पापा को बुलाओ चाचा को बुलाओ बाबा मेरी शादी नहीं हुई तो कोई बात नहीं लेकिन मेरी वज़्ज़ से दादा की लाइफ को रिस्ट नहीं होना चाहिए देखो पपू पहले उन लोगों को यहां बुलाओ लाख लुंगी की दुआओं के साथ मैं उन्हें बचाओंगा फिर तुम्हारी शादी होगी ये सब देखकर तु मुझे डर लग रहा है बाबा पहले इस लोगी का भय भगाना होगा पेरी सत्य परम भग रंधीता लोगी को बुलाओ किसको भीजरा था बता किसको भीजरा था किसको भीजरा बता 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 किसको भीजरा बाहे कि अपर राई लाँ लड़ा को अपरी तो बस्ट हमाँए कर दो अजया हमाँब कर दो दो ता हमाँब घब कर दो. फजो बुपर लुपर! द समाई ए्काटा दोजी हो पह। परेजा हैं? भे फे खड़े! नँ लहाएından रहेंगा एडित क्यों, नहीं! एए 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 बबबर को मारा छोटू को टॉर्चर किया और तुझे भी खत्म करने वाला हूँ मैं हैपी जोदी कोई गंती करता है तो उसे सजा दे सकते हैं बहुत ज्यादा हुआ तो भाच पैर तोड़ सकते हैं पर जान से मार देना समझ में नहीं आया उसके क्या जरूरत थी प्यार के लिए पिताजी एक लड़की के प्यार के लिए सिर्फ एक लड़की के प्यार के लिए किसी को मार डालोगे हां मार डालूगा मैं प्यार के लिए मार डालूँगा लेकिन उस लड़की के प्यार के लिए नहीं मेरे छोटे भाई अजय के लिए मेरी माँ के प्यार के लिए टेंडर के लिए मैं शहर गया था फिर अजय का जैस कॉंपिटिशन देखने के लिए कॉलकाता गया था झाल झाल येस नेस्टीर नेश्ट करंख और मौरह्ट धुष चल्टिर भज्यमारे धाई पत्रम benchmark थाईंट सुष आर्ट गालन मांart अजेब, हेलो, अजेब.. अजेब.. अवाज आ रही है.. भाई, आपको सुनाई दे रहा है क्या.. अरे अजेब.. हेलो.. हेलो.. वाईली, इस येर नेश्नल चॉंपिर्टिप्स्टुम मस्टर अजेब.. फिली संसरदददददद! आई एक मास्टराई प्ली पांटरेड़ु प्ली पांटरेड़ु एपी जर्नी माइ फ्रेड़ु माँ गौतम बोलो कौन थे माँ मैं नहीं जानती क्यों मार ये भी नहीं जानती और नहीं ये जानती हूं कि उन्होंने अजय को क्यों मारा मेरी आखों के सामने मार दिया उनके लिए इंसान की जान की कोई कीमत नहीं का आद्मी और जानवन में कोई फरक नहीं दिखता उन्हें इंसान को इस तरह मारने का उन्हें कोई आख नहीं है को तब उन्हें मार डालो मा ने कहा उन लोगों को मार दो क्या ये घलत है? लेकिन मैं उनके बारे में कुछ नहीं जाता था कोई सुराग ढूनने के लिए मैं फिर से उसी चेखे गया वह मुझे अजय का फोन मिला उसमें रेकॉर्ड़ेट वीडियो से सारी बात साफ हो गई वो लोग कौन है? कहां मिलेंगे? ये ढूनने के लिए मैंने पूरा कॉलकाता शेहर चान मा जिनको भी उनके बारे में पूछता था वो एक ही जवाब देते थे कि हमें नहीं पता फिर मुझे पता चला कि मेरे टागेक का नाम दादा है और उसे आसान मौत नहीं दूनगा उसे तड़पा तड़पा के माव कर और फिर मैंने पता लगा कि दादा के हाइदराबाद लिंक का नाम पप्तु है और उसे कुन्ने में मैंने मेरे प्यार की मदद ली मैंने नंदिनी के डाट से मुलाकात की उन्हें लगणा है यह मैं प्यार के लिए कर रहा हूँ बगर मैं अपना पदला पूरा कर रहा हूँ उसके बाद मैं शिकार पर निकला रहा हूँ इतना कुछ हो गया लेकिन एक बात भी तुम लोगों ने मुझे नहीं बताई बताने की हिम्मत ही नहीं हुई मैंने सोचा आपको ना बताना ही अच्छा होगा मुझे लगा अगर मैंने आपको बता दिया तो शायद आप परदाश्ट नहीं कर पाओगे इतना बड़ी बात तुम लोगों ने मुझे चोगा इतना बापागे की कि तयरुह i ते चीचन में मुझे कुछ नहीं है। जब तक तुम जिन्दा हो मुझे कुछ भी नहीं हो सकता है। मुझे कुछ नहीं हो सपा है इंत्शार कर रहा है कि इसका भाई उसके हध्यारों से बदला लेगा। जरूर बद दालेगा वह मरा नहीं है अभी अभी नहीं मरा है गलत मत देखो गलत मत सुनू और गलत मत बोलू ऐसा गांधी जी ने कहा था गलत होते वे चुप मत रहो ऐसा कौतम ने कहा मुझे मारने की काफी कोशिश कर रहे हो मेरे राइट हेंड को बारा मेरे भाई को मारा और मेरे बेटे को परिशान कर रहे हो मैं जिस रास्ते पे चलता हूँ उसे तुम क्लोज करते हो तुमने इस दादा से पंगा लिए मुझे कैसे पता चला सोच के कंफ्यूज हो रहे हो ना मुझे सब पता चल गया क्या मस्त गेम खेला तुमने अब मैं भी खेलूगा तुम्हारी प्रेमिका के साथ उसके जान जाएगी या नहीं जाओ जाओ जल्दी जाओ टाइम नहीं है गेम स्टार्ट्स ना तु यह त्यार पसंद है वो लेकर तयार रहना चाकू दल्वार बंदूग जो चाहे रख ले अब मौत तेरी तरफ आ रही है तु रोक सके तो रोक कर दिखा आज चाहे तुषे भगवान भी बना दे दे पर तेरी मौत नहीं टलने वाली है एर दे भी वाली है नहीन है नहीं है नंदे झाल कर्सक थाए रेख गंदे रहा오리 म भें खळय को तुम झाल में रेखंगे जी वार्ण देन से फान भी थान संदों अपड़ अपड़ लो! चोटु, चोटु, बैटा, चोटु, चोटु, चोटु! बैट, बैट! क35 में हाग! आपड़ आङे! करू थक्राइबर कि र हुआ दना सकतर कुछित चा deepest करू प्रो फरोग। नह तरणी कि अठर ऻचल करवस कि बना करन दो कि थ्हाज़ उक्मौ! अंप इंभर मैंबबन miał ग। कि लचव कि लच sag़ उढो, आज रसे? कि लंभर मैंबन वैंबन кусकाचस मैं ब हिंक मैं भीन को मैं कि जबना जब हिंक त havी जगो जर दो, जर जो, जो! उट्ट, उटना, उट बेटा, उट्ट उट्ट